हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज Reasoning की वीडियो में हम देखने वाले हैं Reasoning के टॉप 300 क्वेश्चन सीरीज का एक और पार्ट। इसकी पूरी playlist आपको मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना जितने भी पार्ट अभी तक अपलोड हुए हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे आकृति वाले, फिगर वाले क्वेश्चंस जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये सारे के सारे क्वेश्चन जो आज मैं कराने वाला हूँ ये ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको पता चलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको बीस, अ, बाईस टाइप के मैं क्वेश्चन कराने वाला हूँ आज इस वीडियो में। सारे के सारे टाइप जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे कवर हो जाएंगे इसी अकेले वीडियो से। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिए, अपने दोस्तों को शेयर करिए, अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा मेरे लिए, ताकि मैं आपके लिए इसी तरीके से अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कलेक्ट करके लेके आता रहूँ। अगर आप चाहते हैं लगातार आपको इसी तरीके की वीडियोज़ मिलती रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आपके पास मैथ की, Reasoning की और Online test की वीडियो सारी पहुंचनी स्टार्ट हो जाएगी। देखिए बहुत सारे टाइप के क्वेश्चंस है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के टुकड़ों को जोड़कर बनाई जा सकती है? प्रश्न आकृति आपको दिख रही होगी, ये प्रश्न आकृति है, उत्तर आकृति आपको नीचे इनमें से बनानी है, यानी कि इस इन टुकड़ों को जोड़कर कौन सी आकृति बन सकती है, इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है। आप खुद भी ट्राई करके क्वेश्चन को, आ, का आंसर जो भी आता है नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसको ट्राई करने का सबसे बेस्ट आपको तरीका मैं बता रहा हूँ। आपको क्या करना है, जितनी भी आकृति को मिला के हमें पूरी एक कंप्लीट आकृति बनानी है उन पे नंबर डाल लीजिए, यानी जैसे वन टू थ्री और फोर, यानी कि कितनी आकृति है, चार स्मॉल आकृतियों को, अ, जोड़कर एक बड़ी आकृति हमें बनानी है। तो ये हमें, अ, हमारे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो आपको क्या करना है, चेक करना है कि ऐसी ऐसी आकृति इनमें मिली हुई है क्या। जैसे पहला क्वेश्चन है, इसमें पहले वाली ठीक है, दूसरे वाली आपका ये वाला जो चोंच वाला सिस्टम है ये कहीं पे इसमें दिख नहीं रहा है तो इसको हटा देंगे। फिर दूसरे वाला ये हो गया आपका, आ, इसमें देखूँ तो पहले वाली मिल गई, दूसरे वाली फिर नहीं मिल रही है। दूसरे वाली में देखिए ये इस तरीके से होती तो मिल जाती, अदरवाइज ये नहीं मिल रही है तो इसको भी हटा देंगे। तीसरे वाला बिल्कुल अजीब सी इमेज आप देख पा रहे होंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं हो सकती है। फिर जो आपका चौथी इमेज है ये वाली, इसमें अगर मैं चेक करूँ तो पहले वाली ये मिल गई मेरे को, ठीक है, पहली ये थी, दूसरे वाली ये थी तो दूसरे वाली भी मेरे को मिल गई ये यहाँ पे अगर आप देख पाएँ तो। तीसरे वाली आपकी ये है, ठीक है, जिसका थोड़ा कोना, अ, मुड़ा हुआ सा है, तो यहाँ पे ये वाली भी कंप्लीट आपकी हो गई। और फोर्थ ये जो एल टाइप है ये भी आपको मिल गई, यहाँ पे अगर आप देखें थोड़ा सा इसको, ये वाली आकृति भी आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो इसका मतलब यहाँ पे ऑप्शन कौन सा राइट होगा, डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अभी बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन कराने वाला हूँ, अगर ये समझ में नहीं आया तो टेंशन मत लीजिए, और भी आगे क्वेश्चंस मिलेंगे वो समझ में आ जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे आपको बताना है वाटर इमेज इस कप की। एक कप रखा है और नीचे यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो मिरर मान लीजिए या फिर वाटर इमेज हम बोल सकते हैं कि इसकी आकृति कैसी बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। इसका भी सबसे आसान तरीका मैं बताता हूँ, कोई भी ट्रिक और कोई भी आपको चीज़ें याद नहीं करनी है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। आपको क्या नज़र आ रहा है, एक यहाँ पे मान लीजिए, देखिए अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे इसको वाटर इमेज, मैं बोलूँगा इसको मिरर इमेज। बस आपको इतना डिफरेंस है वाटर और मिरर इमेज में कि वाटर में नीचे की तरफ इमेज बनती है और मिरर इमेज में आप मानते हैं कि साइड में। बस आपको ये भी वाटर मिरर इमेज ही माननी है, यानी कि आपको समझ लेना है कि मिरर नीचे रखा है, ठीक है, बस इतना डिफरेंस है। तो यहाँ पे मान लीजिए मिरर ये वाला रखा है और इस मिरर में आपको ये कौन सी आकृति नजर आएगी, तो आपको क्या चेक करना है, मिरर के पास में कौन सी चीज़ है इस कप की, कप की तली यहाँ पे अगर मैं देखूँ ये वाला मिरर है तो और कप आपका ये रखा है तो कप की ये तली इसके पास है ना, तो अगर ये तली इसके पास है तो जो नीचे की तरफ होगा यहाँ भी नीचे की तरफ तली बनेगी, यानी कि इसका जो इस नीचे को बनेगा ना पूरा का पूरा कप, तो तली आपको मिरर के पास नज़र आनी चाहिए। तली देखिए कितने उस आकृतियों में नज़र आ रही है मिरर के पास में। अगर मैं कप को देखूँ तो ये वाली और ये वाली दो आ रही है, ये वाली तो कभी मिरर इमेज बन ही नहीं सकती, ठीक है। अब आते हैं इन दो ऑप्शन में, बी हो गया सी होगा। अब इन दोनों ऑप्शन में आपको एक चीज़ देखनी है कि इसका ये वाला जो पकड़ने वाला हिस्सा है कप का, ये इस डायरेक्शन में है और इसका दूसरी डायरेक्शन में जा चुका है, तो ये भी नहीं हो सकता। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया। ये सेकंडों के क्वेश्चन है और हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये मैं देख चुका हूँ पहले भी कई पेपर के एनालिसिस करके, ठीक है। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों फिगर वाले क्वेश्चन भी देखेंगे, अभी दो तीन क्वेश्चन मैं सीरीज के भी बता देता हूँ। बहुत ही अच्छी सीरीज मेरे को लगी थी ये, क्योंकि बीच में जब मैं फिगर वाले क्वेश्चंस देख रहा था तो ये सीरीज भी मिल गई, तो ये भी मैंने ले लिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को ट्राई करके देखिए और जितने भी बच्चे इसका आंसर देंगे मैं मान जाऊंगा कि हाँ आपकी रीजनिंग ठीक ठाक है, जो कि एग्जाम के लेवल को क्रॉस कर सकती है। आर RPF को ले लो, चाहे UP POLICE ले लो, चाहे SSC GD ले लो, इस लेवल की आपकी रीजनिंग पक्की हो रखी है। यहाँ पे अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पे चल रहा है कुछ अलग से, हर एक सीरीज में अलग से, यानी कि नंबर प्लस और माइनस हो रहे हैं। अगर मैं सबसे पहले वाई और डब्ल्यू की बात करूँ तो कितने का डिफरेंस आपको नजर आ रहा है, माइनस टू का, यानी कि वाई आपका पच्चीसवें नंबर पे आता है, ठीक है, और डब्ल्यू आपका तेईसवें नंबर पे आता है, तो इसके बीच में चल रहा है माइनस टू। फिर ये आता है आपका यू आता है इक्कीसवें नंबर पे, फिर माइनस टू हो गया, एस आता है आपका उन्नीसवें नंबर पे, फिर आपका माइनस टू हो गया, तो इसमें से एस में से फिर माइनस टू करेंगे क्योंकि यहाँ पे ये उन्नीसवें नंबर है, उन्नीस में से दो जाएगा सत्रह, सत्रहवें पे आपका क्यू आ जाता है, तो यानी कि पहला आपका क्यू हो जाएगा। तो क्यू तो आपको तीनों ऑप्शन में दिख रहा है, ए में भी है, बी में भी है और सी में भी है, तो डी तो कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो आपका पहला क्या आ गया, क्यू आ गया भाई।
ई आता है आपका पाँचवें नंबर पे और जो एफ आता है वो आता है छठे पे, यानी कि क्या होगा यहाँ पे प्लस वन, ठीक है। और आपका एच आता है कितने पे, एच आता है आठवें नंबर पे, यानी कि प्लस टू, यहाँ पे प्लस टू हो जाएगा। फिर आपका के आता है ग्यारहवें नंबर पे, कितना हो जाएगा प्लस थ्री। तो इसका मतलब प्लस टू प्लस थ्री चल रहा है इस, इसमें, और बीच वाले जो हैं इनमें क्या चल रहा है plus one plus two plus three. और नेक्स्ट आप प्लस फोर करेंगे तो यहाँ पे के आपका आता है ग्यारहवें नंबर पे, और प्लस फोर करेंगे तो फिफ्टीन हो जाएगा, और फिफ्टीन पे आपका ओ आता है। तो क्यू और ओ देख लीजिए किस ऑप्शन में है, तो क्यू और ओ आपका ए ऑप्शन में नज़र आ रहा है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। बट फिर भी एक बार लास्ट वाले को भी चेक कर लेते हैं। मुझे बी और डी में टू का डिफरेंस आ रहा है, क्योंकि बी आता है दूसरे नंबर पे और डी आता है चौथे नंबर पे, तो कितना हो गया आपका टू। फिर नेक्स्ट आपका थ्री का डिफरेंस है प्लस थ्री, फिर डिफरेंस आपका टू तो प्लस टू, फिर यहाँ पे आपका प्लस थ्री आना चाहिए और प्लस थ्री आपका आती ये हो जाएगा एल, यानी कि ये आई आता है आपका नौवें नंबर पे और नौ में प्लस तीन करेंगे बारह, यानी कि बारहवें पे आपका एल, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। तो पूरा क्वेश्चन करने की जरूरत भी नहीं पड़ती है, कई बार आपको आधे क्वेश्चन से ही आंसर मिल जाता है, क्योंकि ये तीन ऑप्शन नहीं हो सकते, तो ए ही राइट आंसर रहेगा। आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक क्वेश्चन और देखिए, यहाँ पे इसमें दिख रहा है Q W O A L G H O C Y, next क्या आएगा। इस सीरीज को भी ट्राई करके देख सकते हैं, बाकी मैं तो आपको बता ही रहा हूँ। क्यू में और आपको क्यू में और ए में कितने का डिफरेंस नज़र आ रहा है, माइनस टू का, यानी कि टू का डिफरेंस आ रहा है, माइनस चल रहा है। फिर ओ में और एल में कितने का डिफरेंस नज़र आ रहा है, थ्री का, तो माइनस थ्री हो गया। फिर ओ में और एच में माइनस फोर का नज़र आ रहा है, तो माइनस फोर हो गया, यानी कि minus two minus three minus four और नेक्स्ट आपका माइनस फाइव का डिफरेंस आ रहा होगा, फिर माइनस आपका सिक्स हो जाएगा। माइनस सिक्स करेंगे डब्ल्यू सॉरी सी में से तो आपका डब्लू आ जाएगा, यहाँ पे डब्लू हो गया। तो आप देख सकते हैं किस किस में, ए में डब्लू है आपका, जे में है, ये दो तो कट ही जाएंगे। फिर यहाँ पे अगर मैं डब्लू और जी की बात करूँ तो डब्लू सॉरी डब्लू और ए की बात करूँ, सॉरी डब्लू और ए की अगर मैं बात करूँ तो इसमें मेरे को नज़र आ रहा है प्लस फोर, प्लस फोर हुआ है। फिर नेक्स्ट आपको कितना, सॉरी ए और जी में प्लस कितना नज़र आ रहा है, सिक्स, तो प्लस सिक्स हुआ। फिर आप जी और ओ में प्लस एट हो जाएगा, डिफरेंस जितना भी आ रहा है, प्लस आपका टेन हो जाएगा। और वाई से नेक्स्ट हम जाएंगे ट्वेल्व पे, क्योंकि फोर सिक्स एट टेन और नेक्स्ट आपका ट्वेल्व आएगा, तो वाई में <coughs> सॉरी वाई में आप प्लस ट्वेल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा के, तो डब्लू और K is the right answer. भाई आपको समझ में आ रहा है ना, थोड़ा पेन मोटा चलता है तो इसमें आपको दिखने में शायद प्रॉब्लम हो सकती है, बट जो चीज़ें मैं बोलता हूँ वो समझ में आनी चाहिए। Option A is the right answer. I hope कि समझ में आपको आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव एक और देख लेते हैं सीरीज का, फिर उसके बाद आकृतियों वाले क्वेश्चन पे ही चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो इसमें थ्री और नाइनटीन के बीच में कितना डिफरेंस नजर आ रहा है भाई, सॉरी सिक्सटीन का, ठीक है, इनके बीच में डिफरेंस सिक्सटीन का है। नेक्स्ट डिफरेंस कितना है, ट्वेंटी टू का है। नेक्स्ट डिफरेंस आपका कितना है, थर्टी का है। और नेक्स्ट डिफरेंस आपका फोर्टी का है। और नेक्स्ट डिफरेंस कितने का आएगा, अब ये कैसे पता चले, यहाँ पे सोलह, बाईस, तीस और चालीस। अब इनके पीछे भी डिफरेंस चेक करेंगे, ये पूरा ही आपको थोड़ा नीचे करना पड़ेगा। सोलह का डिफरेंस है, ठीक है, और आपका बाईस का डिफरेंस है, और ये आपका तीस का डिफरेंस है, चालीस का डिफरेंस है, और नेक्स्ट डिफरेंस कितना है ये कैसे निकालें। अब इसके पीछे एक बार और चेक करते हैं, प्लस सिक्स चल रहा है, ठीक है, आ, ये आपका आ, हो जाएगा प्लस एट प्लस टेन। तो देखिए यहाँ पे ए, ए, सिक्स एट टेन और नेक्स्ट कितना हो जाएगा प्लस ट्वेल्व। तो आप जब फोर्टी में ट्वेल्व प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टी टू, तो यहाँ पे फिफ्टी टू और वन हंड्रेड इलेवन में आप फिफ्टी टू को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा वन सिक्सटी थ्री। तो one sixty three is the right answer, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। आप थोड़ा सा यहाँ पे एक बार दोबारा से देखिए भाई, यहाँ पे सोलह का डिफरेंस, बाईस का डिफरेंस, तीस का डिफरेंस, चालीस का डिफरेंस, और यहाँ पे नेक्स्ट आपको बताना है कितना आएगा, ठीक है। तो अब इसके पीछे चेक करिए, क्योंकि एक सीक्वेंस में तो डिफरेंस नहीं नजर आ रहा है, सोलह बाईस तीस चालीस, इसका तो कोई डिफरेंस नहीं नजर आ रहा ना इक्वल। तो इसके पीछे मैंने डिफरेंस चेक किया दोबारा से फिर, तो ये सिक्स आया, फिर एट आया, फिर टेन आया, फिर ट्वेल्व आया। इसका मतलब दो दो से चल रहा है डिफरेंस का प्लस। तो यहाँ पे सिक्स एट टेन ट्वेल्व, यानी कि ये टेन आया तो नेक्स्ट ट्वेल्व होगा। जब हम फोर्टी में ट्वेल्व प्लस करेंगे तो फिफ्टी टू, और फिफ्टी टू में हम एक सौ ग्यारह प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा आपका एक सौ तिरसठ। तो एक सौ तिरसठ आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए, प्रश्न आकृति इसमें दी गई है और नेक्स्ट आपको बताना है कि नेक्स्ट क्या आएगा, ठीक है। आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं राइट आंसर क्या रहेगा इसका। और यहाँ पे उत्तर आकृति है आपकी ये चार, इन चारों में से क्या रहेगा नेक्स्ट का, मतलब नेक्स्ट सीरीज को कंप्लीट करने वाला फिगर। <coughs> सॉरी, इसको मैं अगर देखूँ सबसे पहले तो यहाँ पे एक त्रिभुज है, उसके अंदर एक प्लस का साइन है, ऊपर को एक एरो है और साइड में एक ये है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हर एक स्टेप पे ये इंक्रीज होता जा रहा है। सबसे पहले तो यही नोट करा है मैंने। और ये क्लॉकवाइज घूम रहा है, यानी कि ये इस तरी इस डायरेक्शन में घूम रहा है। सबसे पहले इस डायरेक्शन में आएगा तो प्लस का निशान जो है ये आपका मल्टीप्लाई में बदल जाएगा, क्योंकि ये पूरा इस तरीके से घूमेगा 90 डिग्री, और ये क्लॉकवाइज घूमेगा तो और ये एक बढ़ जा रहा है, ठीक है, और ये साइन इस डायरेक्शन में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट में आपका ये जो एरो है ये फिर यहाँ पे आ जाएगा और ये दो की जगह तीन हो जाएंगे और ये फिर दोबारा से प्लस का साइन बन जाएगा, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट यहाँ पे त्रिभुज इसी कंडीशन में आ जाएगा जो पहले वाले में चला था, तो त्रिभुज आपका आएगा, उसमें प्लस का निशान ही होगा क्योंकि यहाँ पे प्लस है। यहाँ पे तीन था, यहाँ पे चार हो जाएगा, एक दो तीन चार ये होगा, और एरो का निशान ऊपर कोई रहेगा। तो आप ऐसी आकृति देखिए जिसमें चार ये हो, और यहाँ पे हो प्लस का साइन हो। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ यहाँ पे ए ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि इसमें तो यही तीन है। फिर अगर मैं इसको देखूँ तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई का साइन होगा क्योंकि यही वाली आकृति दोबारा से फिर यहाँ पे आ गई, तो ये मल्टीप्लाई में न, नहीं बदल सकती है, प्लस ही रहेगा। तो ये वाला भी नहीं हो सकता और ऑप्शन तो ये हो ही नहीं सकता है क्योंकि इसका तो साइन ही यहाँ पे आया है। ठीक है, तो option B is the right answer. तो इस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन, आप क्वेश्चन करते हैं तो कभी गलत नहीं होगा, ये गारंटी के साथ मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि एक एक इस चीज़ें को, चीज़ों को हमने पकड़ के क्वेश्चन को सोल्व किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, प्रश्न आकृति और उत्तर आकृति इसमें दे रखी है। नेक्स्ट आपको बताना है कि नेक्स्ट कैसे ये कंप्लीट होगा। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करता हूँ तो इसमें आप देखिए ये दो थे पहले, फिर ये तीन हो गए हैं, फिर ये चार हो गए, एक दो तीन चार, तो नेक्स्ट कितने होने चाहिए, पाँच होने चाहिए। ठीक है, तो आपको एक ऐसा देखना है जिसमें ये जो चल रहा है ऊपर नीचे पाँच हों। ठीक है, तो पाँच सिर्फ इसमें आपको एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, इन दोनों में नज़र आ रहे हैं। तो इसका मतलब आंसर तो इन दोनों में से ही होगा, ये दोनों तो हट ही जाएंगे। ये हटाने बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर इस तरीके से आप क्वेश्चन को करते हैं, ये डिस्कार्ड करके क्वेश्चन को करते हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट सही आंसर पे पहुंच जाएंगे, क्योंकि आप इन दोनों को तो बिल्कुल नहीं चेक करेंगे, सिर्फ चेक करेंगे किसे, बी और सी ऑप्शन को। अब आप एक चीज़ और को देखिए, एक, एक बार तो ये जो पॉइंट से बिंदु लगे हुए हैं, एक बार नीचे आते हैं, एक बार ऊपर आते हैं। तो अब की बार नीचे थे तो अब की बार ऊपर आने चाहिए, तो ऊपर किस में, ऑप्शन बी में, तो बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ऑप्शन डी जो है आपका वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे राइट आंसर बी हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक क्वेश्चन और आपका मिरर इमेज का ही है और इसको आपको करना है। एम एन पर मिरर रखा है और इन चारों फिगर में से कौन सा इसमें आकृति आपकी बन के आएगी ये आपको बताना है। अगर मैं आपको यहाँ पे छोटी सी बात बताऊं, आप उसी से क्वेश्चन कर लेंगे, ध्यान से सुनिएगा। आप इस पूरी फिगर को मत देखिए और ये इतनी सारी देख के कंफ्यूज मत होइए। बस आपको क्या चेक करना है, मिरर यहाँ पे रखा है, भाई मिरर के पास में कौन सी चीज़ है। अब मिरर के पास में तो बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रहा है, तो टेंशन मत लीजिए। मिरर के पास में आपको एक ही चीज़ नज़र आएगी, ये ब्लैक वाला आपको दिख रहा है, ब्लैक वाला पोर्शन, ब्लैक वाले का पोर्शन जो है ये कुछ इस तरीके से आपका बना हुआ है, देखिए कुछ इस तरीके से बना हुआ है। ठीक है, इतनी अच्छी तो फिर वो नहीं बना सकता मैं इमेज, बट आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। यानी कि जो चोंच वाला हिस्सा है ये मिरर के पास है, समझा आप इस चीज़ को? चोंच वाला हिस्सा किसके पास है, मिरर के पास है। अगर मैं ये वाली आकृति इसमें से निकाल देता हूँ तो भैया ये मिरर के पास ही रहना चाहिए, क्योंकि जो ये ज़्यादा हिस्सा है, ये चोंच से दूसरा हिस्सा जो है खुला हुआ हिस्सा, ये मिरर से दूर है, तो इधर भी ये दूर ही होना चाहिए। इसी से ही आप पूरा क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। अब चेक करते हैं ऑप्शन को। अब यहाँ पे देखिए मिरर अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो ये, ये वाला हिस्सा पास में है क्या, चोंच वाला? नहीं, तो हटा दीजिए। ये वाला है क्या इसमें? ये भी नहीं है। ये वाला हिस्सा सी में, तो बिल्कुल सी में चोंच वाला हिस्सा अगर मैं मिरर को यहाँ पे रख देता हूँ तो इसके पास में आ जाएगा, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा, डी बिल्कुल भी नहीं हो सकता है।
तो अब आपने देखा किस तरीके से मैंने इस क्वेश्चन को सोल्व किया है कुछ ही सेकंड में, और आपको समझाते हुए सोल्व किया। अगर आपको समझाना नहीं है तो आप इस क्वेश्चन को देखते ही सोल्व कर लेंगे, टाइम बिल्कुल नहीं लगाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस उत्तर आकृति से प्रश्न आकृति पूरी होगी ये आपको बताना है। प्रश्न आकृति आपकी ये है और चार उत्तर आकृति ये दे रखी है, यहाँ पे कौन से वाली आएगी ये आपको देखना है। देखिए ये आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं इस क्वेश्चन को भी। आप देख पा रहे हैं कि एक यहाँ पे बिंदु था, यहाँ पे दो हो गए, यहाँ पे तीन हो गए, तो यहाँ पे चार आएंगे। चार आएंगे कैसे ये भी आप देखिए। इस वाली आकृति को अगर मैं उठाऊं और एक नज़र इस पर लगाऊं तो मुझे क्या नज़र आया कि एक, अ, ऐसे डायगोनली एक लाइन खींची हुई है और उसको दो भाग में डिवाइड किया गया है इस तरीके से, और यहाँ पे एक दो तीन चार इस तरीके से आपकी कोई भी फिगर मिलती है तो आप उसे देखिए राइट आंसर लगा दीजिए। ऊपर नहीं होंगे तो ये हट जाएगा, यहाँ पे भी नहीं होंगे चार बिंदु, ये भी हट जाएगा, ये भी नहीं होगा, यानी कि ये वाली आकृति यहाँ पे बिल्कुल सेट हो जाएगी। अगर मैं इसको यहाँ पे रखूँ तो यही वाली आकृति बनती है, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे हों। ठीक है भाई, क्वेश्चन देखिए आपको इजी भी लग सकते हैं, कुछ बच्चों को ये फायदेमंद भी हो सकते हैं, और कुछ बच्चों के लिए ऐसा लगेगा कि यार ये चीज़ थोड़ी बताने की थोड़ी होती है। तो सारे टाइप के क्वेश्चन करने जरूरी है क्योंकि एग्जाम में ये भी बहुत बार पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका, प्रश्न आकृति आपको ये वाली दे रखी है, उत्तर आकृति में बताना है कि कौन सी आकृति में ये वाली आकृति आपको दिख जाती है या फिर निहित है, ये आपको बताना है। देखिए अगर मैं इस ऑप्शन की, इस आकृति को आप थोड़ा ध्यान से देखिए, किस टाइप की आकृति है ये, एक ऊपर से ऐसा है, एक ये है और इस तरीके से ये आकृति है जो ऊपर रखी है। इन चारों में से किस आकृति के अंदर ये वाली बन सकती है? इस ऑप्शन की मैं बात करूं तो इसमें ये बन सकते हैं, बट बीच में ये आया, ये नहीं हो सकता है। ठीक है, इस वाली आकृति की अगर मैं बात करूं तो इसमें मेरे को ये नज़र आया, बट ये पूरा ये ये नहीं है, उसके ऊपर भी दो डंडे हैं तो ये भी नहीं हो सकता। फिर अगर मैं इस ऑप्शन की बात करूं तो ए ऑप्शन भी आपका हो सकता था, बट इसमें अगर ऊपर नीचे एक एक डंडा लग जाता तब हो सकता था, ये भी नहीं है। अगर मैं इस ऑप्शन की बात करूं सी की, तो इसमें देखिए ये डंडा है, ये डंडा है और पूरी ये वाली आकृति पूरी की पूरी इसके अंदर ही निहित है, तो इसका मतलब ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से आप क्वेश्चंस के ऑप्शंस को हटाते हुए क्वेश्चन करिएगा, आंसर सही आएंगे, टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से किस उत्तर आकृति में दी गई प्रश्न आकृति निहित है। ये भी आपको बिल्कुल वैसे ही देखना है जैसे मैंने ऊपर वाला क्वेश्चन बताया था। ये वाली आकृति आपको, ठीक है, इस तरीके से, और ये वाली कुछ इस तरीके से भी है। ठीक है, तो ये किस आकृति में निहित होगी आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। अगर मैं पहली वाली आकृति की बात करूँ तो ये वाला तो मेरे को थोड़ा नज़र आ रहा है, बट ये वाला सिस्टम मेरे को नहीं आ रहा है। ठीक है, यानी कि ये वाली इस आकृति में सेट नहीं हो रही है, तो ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा।
फिर ऑप्शन बी की मैं बात करूँ तो इसमें भी अगर आप देखें थोड़ा सा तो ये चीज़ें सही से नहीं बन रही है। फिर इस वाले डी में तो कहीं से कहीं तक कुछ नज़र आ ही नहीं रहा है, ये तो कुछ अलग ही चल रहा है। बट ऑप्शन सी में आपको देखे थोड़ा नज़र आएगा, इस तरीके से चला, ये चला और ये वाला, ठीक है ना। तो ये वाली आकृति जो है सी में थोड़ी निहित है, तो आपका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से करेंगे, ये बाकी के आंसर नहीं हो सकते तो इनको हटा देंगे, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर निकल के आएगा। आई होप कि जो चीज़ें मैं बताता हुआ जा रहा हूँ आपको ये समझ में आ रही होगी और आपको, और ये अगर Pdf आपको लेनी है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से मिल जाएगी। बाकी डिटेल में मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊँगा। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 15 है, इसमें भी आपको कुछ इसी तरीके से बताना है कि इस, इन चारों आकृतियों में से कौन सी आकृति ऊपर वाली आकृति को कंप्लीट करेगी। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ इसमें ऐसे डायगनली एक लाइन खींची हुई है और इस तरीके से कंप्लीट करके यहाँ पे आपका ब्लैक होना चाहिए, ये वाला ब्लैक पोर्शन कहाँ पे होना चाहिए, यहाँ पे, ठीक है। तो आप इससे तो दिख, ये चारों में ही दिख रहा है, बट ऑप्शन ये तो वैसे ही नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे एक डंडा नहीं है, तो ये वाला तो नहीं होगा। फिर ये भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे भी नहीं है। बी और सॉरी सी और डी ऑप्शन में देखिए कौन सा राइट होगा। अगर मैं सी ऑप्शन की बात करता हूँ तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पे आपका ब्लैक वाला पोर्शन ऊपर की तरफ दिया गया है और यहाँ पे ब्लैक वाला पोर्शन नीचे की तरफ दिया गया है, क्योंकि नीचे अगर ब्लैक पोर्शन हो जाएगा तो दोनों के दोनों ऐड हो जाएंगे, बट ये ऐड नहीं करने हैं तो इसलिए ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब बहुत सारे क्वेश्चन में देखिए करा दिया आपको, तो आपको समझ में आना स्टार्ट हो गया होगा, आप भी ट्राई कर रहे होंगे, आंसर भी कमेंट बॉक्स में साथ ही साथ बता रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 16 है आपका और इसमें आपको बताना है जून कैसे लिखा हुआ है या कैसे लिखना है मिरर इमेज में, कैसा लिखा जाएगा। तो मैं आपको पहले अभी बताया था, जो पहला दूसरा क्वेश्चन ही था वो, कि मिरर इमेज में जो चीज़ें पास में होती है उसको पास में रखना है, जो दूर है दूर रखना है। सबसे पास में क्या है, ई है। ई का भी कौन सा हिस्सा, ये वाला खुला हुआ हिस्सा ई का मिरर के पास में है। फिर एन है, तो एन को आपको कैसे बनाना है, उल्टा एन बनाना है, कुछ इस तरीके से उल्टा एन बन जाएगा, ये यू बन जाएगा और जे का आपका दूसरा हिस्सा ये उस डायरेक्शन में चला जाएगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखें ये भी दूसरी तरफ को ही मुँह कर रहा है। तो जो चीज़ें मिरर के पास में है पास में रहेगी, जो दूर है दूर रहेगी, और जो मतलब अल्फ़ाबेट है और जो वो भी मिरर के पास में है, ई का ये वाला पोर्शन मिरर के पास में है खुला हुआ, ई के दो पोर्शन है, एक तो ये बंद वाला एक खुला हुआ, तो बट मिरर के पास में कौन सा है, मिरर इस डायरेक्शन में है तो ये वाला, तो आपको ई को इसी डायरेक्शन में बनाना है। इन चीज़ों को अगर सोचते हो आप करते हैं तो आपका सही आंसर आ जाएगा, बिल्कुल गलत नहीं होगा, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा राइट आंसर, कुछ इस तरीके से आपका ये बन जाएगा यू जे, तो ई तो ये सभी में सेम है, एन आपका उल्टा इसमें है और इसमें है और इन दोनों में तो सीधा ही है, तो ये तो वैसे ही नहीं हो सकते, ओ और जे, जे इसमें दो में आपका नज़र आ रहा है, सॉरी इसमें जे उल्टा है इसमें सीधा है, तो इसका मतलब सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपका, इसमें भी आपको वाटर इमेज बतानी है, तो इसको भी देखिए थोड़ा ध्यान से, और इसकी वाटर इमेज क्या बनेगी इस वाली आकृति की ट्राई करके देखिए, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो सबसे पहले वाटर इमेज का मतलब मिरर नीचे रखा हुआ है, ठीक है। वाटर इमेज का बस इतना ही मतलब है कि मिरर अब की बार नीचे रखा हुआ है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। जो चीज़ें पास में है उसको पास में रखना है, तो पास में क्या है, ये वाला पोर्शन पास में है और इसका फेस इस डायरेक्शन में, तो इसको पास में रखना है, और जो दूर वाला है वो इस डायरेक्शन में है तो वो दूर वाला इस डायरेक्शन में रखना है, ठीक है। और तो इसका मतलब ये नहीं हो सकता क्योंकि इसका फेस इस डायरेक्शन में ये भी नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए अगर मैं बात करूँ सबसे पहले इसी क्वेश्चन की, तो नीचे का जो पोर्शन है वो इस डायरेक्शन में है भाई, इस डायरेक्शन में है। बड़ी सी थोड़ी फिगर बनाता हूँ, इस डायरेक्शन में, और ये इसी डायरेक्शन में आना चाहिए। जब मैं इसकी मेरे वाटर इमेज बनाऊँ तो तब भी ये इसी डायरेक्शन में आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखूँ तो ए ऑप्शन में नहीं है इस डायरेक्शन में, सी में भी नहीं है और डी में भी नहीं है, तो इसका मतलब ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी एक चीज़ इसमें कमी है बी ऑप्शन में भी, और ये शायद मिस प्रिंट है कि ये वाला जो हिस्सा है ये नीचे को होना चाहिए था, ठीक है। यानी कि ये वाला जो हिस्सा है इसका, ये वाला अगर ये ऊपर को है तो ये तो ऊपर को ही रहेगा और ये नीचे को है तो नीचे को रहेगा। तो इसमें आप देख लेना, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है इस क्वेश्चन का। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में भी आपको ये बताना है कि यहाँ पे कौन सा पोर्शन आएगा कि ये वाली आकृति जो है आपकी कंप्लीट बन जाए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसको गोलाई करके इस तरीके से, और यहाँ पे देखूँ इसमें एक बीच में डंडा आएगा, तो ये डंडा इन दो ऑप्शन में नहीं है तो ये दो तो हट ही जाएंगे, मतलब इनको तो सोचना ही नहीं कि ये कभी राइट आंसर बन भी सकते हैं। ऑप्शन ए और बी बच गया मेरा। ए बी को देखूंगा मैं किस नज़रिए से, यहाँ पे देखिए ये जो बीच वाला है इसमें एक बार डंडा खड़ा है, एक बार लेटा हुआ है, फिर खड़ा होगा, फिर एक बार आएगा जो लेटा हुआ आएगा। तो इनमें एक में खड़ा हुआ है, एक में लेटा हुआ है, तो लेटे हुए का राइट आंसर बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए ही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको कंप्लीट कौन सी फिगर करेगी, ऑप्शन ए, ठीक है भाई। आई होप कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन है 19, ये मैं आपसे पूछता हूँ कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति में निहित है। राइट आंसर सभी स्टूडेंट का आना चाहिए जितने भी एंड तक देखते हैं, देख रहे हैं, ठीक है। बहुत ही आसान है, ये बताना है कि जो ऊपर आकृति आपको दिख रही है इन चारों ऑप्शन में से कौन सी आकृति इसमें निहित है, ये आपको राइट आंसर बताना है, ठीक है भाई। तो देख लीजिए ध्यान से, वीडियो को रोक करके देख लीजिए, जैसे भी ये आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है वीडियो को पॉज कर लीजिए अगर आपको ट्राई करना है क्वेश्चन को, ठीक है। और जो भी इसका राइट आंसर है कमेंट बॉक्स में बता देना।